हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा पहली विषय गणित। आज बच्चों हम कक्षा पहली में विषय गणित पढ़ने वाले हैं। देखो बच्चों, विषय गणित में आपको एक से दस तक गिनती याद हो गई है, आप उसे गिनकर लिख लेते हो, है ना? तो बच्चों, आज की पाठशाला में हम जोड़ के सवाल करेंगे। आज की पाठशाला में हमें जोड़ के सवाल करना है, ठीक है? तो चलो हम प्रश्न पढ़ेंगे और सवाल करेंगे। पढ़ो और हल करो। पहला प्रश्न है, सलील के पास छह चौक है। एक लड़का है, उसका नाम सलील है। उसके पास कितनी चौक है बच्चों? छह चौक है। और जो हमीद है, हमीद ने उसे तीन चौक और दिए। और एक दूसरा लड़का है, उसका नाम हमीद है। हमीद ने क्या किया? सलील को तीन चौक और दे दिया। अब सलील के पास कितने चौक हो गए? तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे लिखेंगे छह चौक किसके पास है? सलील के पास है। कितने? छह। और हमीद ने क्या किया? उसको तीन और दे दिया। तो अब ये छह धन तीन। बच्चों, जब हम जोड़ करते हैं ना तो ये जोड़ का चिन्ह है। प्रश्न में अगर आएगा कि सलील के पास छः हैं और उसको हमीद ने तीन और दे दिया, तो सलील के पास कुल कितने हो गए? मतलब हमें छः और तीन को मिला देना है, जोड़ देना है। अभी ये छः है ना बच्चों, तो हम इसके सामने इधर डिब्बे में ही छः लाइन खींचेंगे। एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अभी ये कितना लिखा है? ये तीन लिखा है ना बच्चों, तो हम यहाँ पे तीन लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन। अभी हमें क्या करना है? ये पूरी लाइन को गिनना है, ठीक है? चलो हम गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ये देखो नौ आ गया है ना। हम इसको गिनेंगे और जो नंबर आएगा वो हम यहाँ पे लिख देंगे। तो अब सलील के पास कितने चौक हो गए? कुल कितने चौक हो गए? नौ। सलील के पास तीन चौक थे, हमीद ने उसे तीन और दे दिया। तो बच्चों हमने छः में तीन और मिला दिया तो कितने हो गए? नौ। तो सलील के पास कुल नौ चौक हो गए।
ठीक है, अब हमारा दूसरा प्रश्न है। केतन के पास चार बादाम। एक बच्चा है, उसका नाम केतन है। केतन के पास कितने बादाम है? चार। और नेहा के पास चार बादाम है। तो दोनों के पास कुल कितने, कुल मिलाकर कितने बादाम हो गए? केतन के पास चार बादाम है और नेहा के पास भी चार बादाम है। अब दोनों बच्चों के बादाम को हम मिला देंगे तो कुल कितने बादाम हो जाएंगे? तो हमने क्या किया, पहले केतन का लिखा, केतन के पास चार बादाम है। फिर हमने यहाँ पे नेहा का भी लिख दिया कि चार नेहा के पास भी बादाम है। अभी हम क्या करेंगे, ये चार बादाम और ये चार बादाम, तो अभी ये चार है बच्चों, तो हम चार लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार। ये भी चार लिखा है तो हम चार लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब हम सबको गिनेंगे, जोड़ है कुल मिलाकर, कुल मिलाकर मतलब दोनों को हम मिलाएंगे और मिलाने की जो क्रिया होती है उसे हम जोड़ कहते हैं। जोड़ में हम क्या कहते हैं, दो अलग-अलग चीज़ों को मिला देते हैं, पास में लाते हैं, उसे हम जोड़ कहते हैं। अभी हम नेहा केतन के चार और नेहा के चार दोनों बादाम को मिला देंगे। अब हम, मैंने दोनों बादाम के चार चार लाइन खींच दिए। अब हम गिनेंगे और यहाँ पे लिख देंगे कि कुल इतने बादाम है, केतन और नेहा के बादाम इतने हैं। तो चलो हम गिनते हैं पहले बच्चों। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। कितना हो गया यहाँ पे? आठ। तो कुल कितने बादाम हो गए? आठ। चार केतन के, चार नेहा के। आप उंगली निकाल के भी कर सकते हो बच्चों। एक हाथ की चार उंगली निकालिए, दूसरे हाथ में चार निकालिए और पूरी उंगली को मिलाकर गिनिए। क्योंकि जब हम जोड़ करते हैं ना, कुल कुल मिलाकर कितने हुए, तो जोड़ के सवाल में हम एक दूसरे को मिलाकर लिखते हैं। जोड़, पास लाने की क्रिया को हम जोड़ कहते हैं। ये हो गया। आगे, जोसेफ के पास सात फूल है। एक बच्चा है, उसका नाम जोसेफ है, उसके पास तो सात फूल है और एंजल के पास दो फूल है। तो दोनों तो दोनों के मिलाकर कुल कितने फूल हो गए? तो यहाँ पे क्या लिखा है, जोसेफ के पास कितने फूल है? सात। तो हम इसके जोसेफ के आगे लिख देंगे सात।
फिर क्या है? एंजल। एंजल के पास कितने हैं? दो। तो हम सात के नीचे ही दो लिख देंगे। कुल मिलाकर मतलब हमें जोड़ करना है तो हम जोड़ का निशान लगा देंगे। ठीक है? अब ये सात है तो हम सात लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ये कितना है? दो। तो हम दो लाइन और खींच देंगे। एक, दो। अब हम सारी लाइन को मिलाएंगे, गिनेंगे एक साथ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। कितना हो गया? नौ। ये देखो, तो कुल फूल कितने हैं? नौ हैं। ठीक है बच्चों, कुल कितने फूल हो गए? नौ फूल हो गए। हमने यहाँ पर भी जोड़ किया है। जिया के पास पांच मणि है। एक बच्ची है, उसका नाम जिया है। उसके पास पांच मणि है और परमीत के पास तीन मणि है। जिया के पास कितनी है? पांच। और परमीत के पास तीन। दोनों के मिलाकर कितने मणि हुई? तो हमें दोनों संख्या को मिलाना है। तो यहाँ पे देखो लिखा है जिया के पास मणि। तो जिया के पास कितनी है? पाँच। तो हम जिया के सामने लिख देंगे पाँच। ठीक है बच्चों। और फिर क्या लिखा है? परमीत के पास। तो ये देखो परमीत के पास कितनी है? तीन। तो हम पाँच के नीचे तीन लिख देंगे और हम ये जोड़ का निशान लगाएंगे बच्चों। अभी ये पाँच है तो हमें कितनी लाइन खींचना है? पाँच। तो हम यहाँ पे खींचेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये कितना है बच्चों? पाँच के नीचे कितना लिखा है? तीन। तो हम तीन लाइन और खींचेंगे। एक, दो, तीन। अभी हमें जोड़ करना है तो हमने जोड़ का निशान लगाया है। अभी हमें दोनों नंबरों को मिला देना है। तो हमने लाइन खींच लिया है। अब सबको एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। तो कुल कितने मणि हो गए? आठ मणि हो गए। जिया के पास तीन, परमीत के जिया के पास पाँच, परमीत के पास तीन। हमने इन दोनों को मिला दिया, जोड़ कर दिया, तो कितने मणि हो गए? आठ। तो बच्चों ये जोड़ के सवाल हो गए हैं ना। अभी हम कुछ और सवाल भी करेंगे, मैं आपको दिखाती हूँ बच्चों।
अब ये देखो, ये क्या लिखा है, पहले मैं पढ़ती हूँ। बीच के गोले की संख्या के बराबर उत्तर वाली पंखुड़ी को रंगो। अभी ये चित्र देखो बेटो, इस, इसमें भी बच्चों हमें जोड़ी करना है। ये देखो, ये फूल बना हुआ है, है ना, ये फूल की डिजाइन है ना, और ये फूल की जो पंखुड़ी है इसमें लिखा हुआ है, तो हमें इसको जोड़ना है। अभी ये बीच में कितना लिखा है? आठ। कितना लिखा है बच्चों? आठ लिखा है। अभी हम लाइन से करेंगे। अभी ये कितना है? छः। अभी यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि गोले की संख्या, ये जो बीच के गोले की संख्या है, तो बीच का गोला ये है, गोले की संख्या के बराबर उत्तर वाली पंखुड़ी को रंगो। अभी बीच के गोले में कितना लिखा है? आठ। कितना लिखा है बच्चों? आठ। अब जिस पंखुड़ी का टोटल आठ होगा तो उस पंखुड़ी में हमको रंग भरना है। क्या करना है बच्चों? रंग भरना है। अभी जैसे ये पंखुड़ी है, ये कितना है? छः। तो हमने यहाँ पे छः लाइन खींच दिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये कितना है? दो। तो दो लाइन और खींच दिया। अब हम पूरा गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो इस पंखुड़ी में कितना नंबर आता है? आठ। यहाँ पे भी आठ है, तो हमने इसको देखो कलर मार दिया है। आपके पापा को बोलिए कि वो आपको रंग ला के दे, कलर ला के दे। और पापा कलर ला के देंगे ना बच्चों, तो फिर आपको इसमें रंग भरना है। पहले आपको गिनना है। अगर आठ दोनों को मिला देंगे, आठ नंबर आता है, तो हमें उसमें रंग भरना है। जैसे यहाँ गोले में भी आठ है और इन दोनों को हमने मिला दिया तो भी आठ हो गया, तो हमने यहाँ पे रंग भर दिया। अब ये हो गया। अब इसके बाद हम ये करेंगे। अभी बच्चों हम लाइन ना बाहर खींचेंगे, नहीं तो हमारा ये किताब खराब हो जाएगा। यहाँ पे तो हमें कलर करना है ना। हम्म, ये कितना है? तीन। तो हम इधर बाहर तीन लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन। ये कितना है? चार। तो हम चार लाइन और खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब हम सबको गिनेंगे। जोड़ मतलब सबको मिलाना है, सबको मिलाकर गिनना है। तो चलो बच्चों हम गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। यहाँ पे कितना हो गया? सात। तो ये और ये दोनों अलग हो गए, तो हम इसमें रंग नहीं भरेंगे।
ठीक है, उसको वैसे ही छोड़ दो। अब उसके बाद ये सवाल का नंबर है, ये कितना है बच्चों? चार। तो हम यहाँ पे चार लाइन खींचेंगे, एक, दो, तीन, चार। अभी चार के बाद कितना लिखा है बच्चों? फिर से चार लिखा है, तो हम चार लाइन और खींचेंगे, एक, दो, तीन, चार। और ये जोड़ का निशान है, मतलब इन दोनों को हमें मिलाकर एक साथ गिनना है। तो हमने लाइन खींच दिया है बच्चों। चलो सब बच्चे मेरे साथ गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। तो इसका उत्तर कितना आया? आठ। तो ये देखो यहाँ पे भी आठ है और यहाँ पे भी आठ है। तो हमें क्या करना है? इस पंखुड़ी में रंग भरना है। अभी बच्चों मेरे पास तो कलर नहीं है, तो मैंने पेंसिल से भर दिया है। तो जिस बच्चे के पास कलर नहीं होगा तो वो मेरी तरह ही पेंसिल से कलर भर देगा। ये देखो ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके आप पेंसिल से भी कलर कर सकते हो, है ना। लेकिन पापा को बोलो कलर लेने के लिए, ठीक है, क्योंकि अभी स्कूल चालू हो रहा है और सब मार्केट वार्केट सब खुल गए हैं बच्चों। तो कुछ दिनों में तो आपके स्कूल भी खुल जाएंगे, है ना। अभी आपको तो थोड़ा टाइम लगेगा, अभी तो बड़े बच्चों के स्कूल खुल गए, है ना, जो आठवीं में बच्चे पढ़ते हैं सबके स्कूल खुल गए हैं। देखो ऐसे हम कलर कर देंगे, क्योंकि यहाँ गोले में भी आठ है और यहाँ पे भी आठ है, इस पंखुड़ी में भी आठ है, यहाँ पे भी आठ है, दोनों आठ सेम सेम हो गए हैं। तो हमने यहाँ पर रंग भर दिया है। आप कलर से रंग भरो, मेरे पास कलर नहीं है बच्चों, इसलिए मैंने पेंसिल से भर दिया। अब इसको देखेंगे, अभी ये कितना है बच्चों? पाँच। तो हमने यहाँ पे पांच लाइन खींचनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। और ये कितना है बच्चों? तीन। तो हम तीन लाइन और खींचेंगे, एक, दो, तीन। अब ये जोड़ का निशान है, मतलब दोनों संख्या को मिलाना है। तो चलो हम पूरी नंबर को मिलाकर गिनते हैं, आठ होता है कि नहीं होता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। तो यहाँ पे भी कितना नंबर आया? आठ। ये भी आठ है, ये भी आठ है। तो हम क्या करेंगे? इस पंखुड़ी को रंग भरेंगे कि नहीं भरेंगे? रंग भरेंगे, क्योंकि यहाँ पे भी आठ है और इस पंखुड़ी में भी आठ है। तो इसको रंग भर दो बच्चों।
लेकिन बच्चों यहाँ पे अलग कलर भरना, यहाँ पे अलग भरना, सब पंखुड़ियों में अलग अलग कलर भरना। भी मेरे पास कलर नहीं है बच्चों, तो मैं पेंसिल से भर दे रही हूँ। और पंखुड़ी में कलर भरते समय आपका कलर ये काली लाइन के बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। ये हो गया, ये मैंने कलर भर दिया। और जिसके पास नहीं है कलर तो पेंसिल से भी भर दो, ठीक है। अभी ये देखो, अभी ये कितना है बच्चों? दो। तो हमने दो लाइन खींच दिया। अब ये कितना है? चार। तो हम चार लाइन और खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब हम सब मिलाकर गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। कितना हो गया? छ। तो ये बीच गोले में तो आठ है और इस पंखुड़ी का योग छः हो रहा है, तो ये सेम है नहीं, तो हम इस पंखुड़ी में रंग नहीं भरेंगे, ठीक है बच्चों। अब ये पंखुड़ी हो गई, अब हम ये पंखुड़ी करेंगे। इस पंखुड़ी के बीच में कितना लिखा है? नौ। तो जिस पंखुड़ी का योग दोनों को मिलाने पर नौ नंबर आएगा, उस पंखुड़ी में हम रंग भरेंगे, और जिसमें नौ नंबर नहीं आएगा उसमें हम रंग नहीं भरेंगे। तो बच्चों हम यहाँ से शुरू करते हैं। ये कितना है? पाँच। तो हम पांच लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच के बाजू में कितना है? चार। तो चार लाइन और खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब हम क्या करेंगे? सबको मिलाकर गिनेंगे। चलो गिनो बच्चों, सब बच्चे मेरे साथ गिनेंगे बेटा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। कितना हो गया इस पंखुड़ी में? नौ। तो ये दोनों नंबर एक जैसे हो गए, तो हम इस पंखुड़ी में रंग भरेंगे। हम रंग क्यों भर रहे हैं? क्योंकि ये गोले का नंबर और इस पंखुड़ी का नंबर एक समान है, नौ नौ है। तो आपको भी बच्चों इसी प्रकार रंग भरना है, ठीक है। उसके बाद ये, अब ये कितना है बच्चों? चार। तो हमने चार लाइन खींच दिया। एक, दो, तीन, चार। चार के बाजू में कितना लिखा है बच्चों? तीन। तो हम अभी तीन लाइन और खींच देंगे। अभी हमें सभी नंबरों को पढ़ना है, इसको गिनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। कितना हो गया? सात।
अब इस पंखुड़ी में तो सात है, ये गोले में नौ है तो दोनों नंबर एक समान है? नहीं। तो हम क्या करेंगे बच्चों, इसमें रंग भरेंगे कि नहीं भरेंगे? हम इसमें रंग नहीं भरेंगे, क्योंकि इस पंखुड़ी के नंबर को मिलाकर सात होता है और यहाँ पे तो नौ लिखा है, इसलिए हम यहाँ पे रंग नहीं भरेंगे। अब चलो ये करते हैं। ये कितना है बच्चों? छः। तो हमने छः लाइन खींचा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब ये कितना है बच्चों? तीन। अब हम तीन लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन। अब हम पूरे को मिलाकर गिनेंगे। चलो हम गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। तो यहाँ पे कितना आया? नौ। और ये भी नौ है। ये गोले की संख्या नौ है। इस पंखुड़ी की भी संख्या नौ है। तो हम इस पंखुड़ी में रंग भर देंगे, क्योंकि दोनों जगह का नंबर समान है। है ना? जिस इसमें भी नौ है, इसमें भी नौ है, तो हम रंग भरेंगे। और जिसमें सेम नंबर नहीं है तो उसमें हम रंग नहीं भरेंगे। जैसे हमने यहाँ पे रंग नहीं भरा, तो ऐसे आपको भी रंग भरना है, ठीक है। अभी ये कितना है बच्चों? दो। तो हमने दो लाइन खींच दिया। ये कितना है? पाँच। हम पांच लाइन और खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हम सबको मिलाकर गिनेंगे। बच्चों आप लोग भी बोलो साथ में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ये देखो, अब देखो बच्चों, यहाँ पे गोले में नौ है और इस पंखुड़ी का योगफल सात है, तो इसमें हम रंग भरेंगे कि नहीं भरेंगे? नहीं भरेंगे, क्योंकि गोले का नंबर और पंखुड़ी का नंबर अलग-अलग है, तो इसमें हम रंग नहीं भरेंगे। अब ये है, ये कितना है बच्चों? सात। तो हम सात लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात के बाद कितना है? दो। एक, दो। अब हम सब मिलाकर गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। तो यहाँ पे कितना हो गया? नौ।
और गोले की संख्या कितनी है? नौ। दोनों नंबर एक समान है। तो इस पंखुड़ी में हम रंग भरे कि नहीं भरे? हम इसमें रंग भरेंगे, क्योंकि यह पंखुड़ी में भी नौ है, इधर गोले में भी नौ है। और जहाँ पे समान उत्तर, एक जैसा उत्तर रहेगा, उसमें हमें रंग भरना है। ये देखो इधर लिखा है, बीच के गोले की संख्या के बराबर उत्तर वाली पंखुड़ी को रंगो। तो इसमें भी नौ उत्तर बराबर आए हैं, तो हमने इसको भी रंग दिया क्योंकि दोनों समान हैं। तो बच्चों ये हमारा सवाल हो गया। अब चलो हम नीचे का सवाल देखते हैं। तितली पर लिखी संख्याओं को जोड़कर उसे उचित फूल से जोड़ो। देखो बच्चों, तितली पर कुछ संख्या लिखी गई है, इसे हमें जोड़ना है और जो उसका सही उत्तर है हमें फूल में देखना है और उस फूल और तितली की जोड़ी मिलाना है। ठीक है, हमें यहाँ पे क्या करना है, अगर जैसे यहाँ पे देखो सात और दो तो कितना हुआ, हम देखते हैं। अभी ये सात है तो हमने सात लाइन खींचा, एक दो तीन चार पाँच छः सात। सात के बाद कितना है, दो, तो हमने दो लाइन और खींचा, खींच दिया। अब हम सब गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ये कितना आ गया, नौ। तो इधर देखो इस पंखुड़ी में भी नौ लिखा है और यहाँ पे भी नौ आया है, तो हम इन दोनों की जोड़ी ऐसे मिला देंगे। ठीक है, ये हमारा पहला सवाल हो गया। अब ये दूसरा सवाल, यहाँ पे कितना है बच्चों, चार, तो हम चार लाइन खींचेंगे, एक दो तीन चार। चार के बाजू में कितना लिखा है बच्चों, तीन, तो हम तीन लाइन और खींचेंगे, एक दो तीन। अभी हमें क्या करना है, ये सबको मिलाकर गिनना है। तो चलो बच्चों गिनो मेरे साथ, एक दो तीन चार पाँच छ सात। यहाँ पे कितना आया, सात। यहाँ पे तो छः लिखा है, तो ये फूल की जोड़ी इससे नहीं मिलेगी। यहाँ पे तो पाँच लिखा है, ये फूल से भी तितली की जोड़ी नहीं मिलेगी। और कहाँ है फूल, हाँ ये देखो, ये फूल में भी सात लिखा है और ये तितली का भी सात उत्तर आया है। तो हम इस तितली की जोड़ी इस फूल से मिला देंगे, है ना, क्योंकि दोनों में एक समान उत्तर आ गया है। इधर भी सात है, इधर भी सात है। ठीक है, अब हम ये, अब हम ये सवाल करते हैं, हम लाइन से करेंगे। एक, दो गया, अभी तीसरा नंबर। अभी ये कितना है बच्चों? पाँच। तो हम पांच लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच के बाजू में क्या लिखा है बच्चों? एक। तो हम एक लाइन और खींच देंगे। चलो अभी हम मिलकर इसको गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यहाँ पे कितने आ गए? छः। अभी छः कहाँ लिखा है? ये तो सात लिखा है, ये तो आठ है, इससे भी जोड़ी नहीं मिल सकती है। यहाँ पे तो है ही नहीं। ये सात है, ये भी नहीं, ये पाँच है, इससे भी जोड़ी नहीं मिल सकती है। ये देखो बच्चों, ये छः है। तो हम इस तितली की जोड़ी इस फूल से मिला देंगे, क्योंकि फूल में भी छः नंबर है और तितली में भी। इन दोनों को हमने मिलाया तो छः नंबर हुआ। ठीक है, अब इसके बाद हम ये सवाल करेंगे। ये कितना है बच्चों? छः। तो हम छः लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः के बाजू में कितना है? दो। एक, दो। अभी हम इन सबको मिलाएंगे, जोड़ करेंगे। चलो गिनो बच्चों। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यहाँ पे आ गया आठ। अभी कौन से फूल में आठ लिखा है? यहाँ पे तो पाँच लिखा है, यहाँ पे सात लिखा है। ये देखो, ये फूल है, इसमें आठ लिखा है। तो हम क्या करेंगे? इस तितली की जोड़ी हम इस फूल से मिला देंगे, क्योंकि यहाँ पे भी आठ आ गया और यहाँ पे भी आठ आ गया। आपको ऐसे लाइन खींच के गिनना है, गिन के यहाँ पे लिखना है और फिर देखना है ये नंबर और ये नंबर एक समान है, बराबर हैं, तो उनकी जोड़ियाँ मिला दो। ठीक है, अभी हमारा ये सवाल, यहाँ पे कितना है? तीन। एक, दो, तीन। फिर ये कितना है? दो। और हमें इन दोनों को जोड़ना है, क्योंकि ये जोड़ का निशान सब में है। आज का सवाल ही है हमारा, जोड़ करो। चलो अभी हम गिनते हैं बच्चों, आप भी गिनो मेरे साथ। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो मैंने यहाँ पे पाँच लिख दिया। अभी पाँच कहाँ लिखा है फूल में, हमें देखना है। ये तो आठ है, ये सात है, ये नौ है, ये छः। ये देखो बच्चों, ये पाँच है।
है ना? और हमारा इधर पाँच है तो इस तितली की जोड़ी हम इस पाँच नंबर वाले फूल से मिला देंगे, क्योंकि इस फूल में भी पाँच है और यहाँ तितली का योगफल भी पाँच आया है। हमने तीन में जो दो मिला दिया तो कितने हो गए? पाँच हो गए, है ना? अब चलो ये बच्चों, ये कितना है? सात। तो हम सात लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अभी शून्य शून्य मतलब कुछ नहीं तो हम कोई लाइन नहीं खींचेंगे। चलो गिनो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ये देखो, इसका उत्तर कितना आया? सात। और ये सात। बच्चों, कभी भी हम किसी नंबर में शून्य ज़ीरो को जोड़ते हैं तो वही नंबर उत्तर में आता है। यहाँ पे सात है, सात में ज़ीरो जोड़ेंगे तो सात ही आएगा बच्चों। और हमने सात नंबर के फूल से तितली की जोड़ी मिला दी है। तो बच्चों, ये सारे सवाल आपको अपनी कॉपी में, आपकी किताब में, आपको स्कूल से किताब मिली है ना, तो अभी मैंने कैसे आपको लाइन खींच खींच के सवाल बताए हैं, इसी प्रकार आपको भी लाइन खींच कर करना है। तो देखो बच्चों, आज हमने ये जोड़ का सवाल किया, ये किया और ये किया। तो आज की पाठशाला में बच्चों हमने क्या सीखा? जोड़ का सवाल। अगर किसी बच्चे को कुछ समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि टीचर मुझे यहाँ पे समझ में नहीं, सॉरी बच्चों, मुझे यहाँ समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं आपको फिर से समझा दूँगी। ठीक है बच्चों, तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा और आपको ये सब सवाल अपनी किताब में करना है। ठीक है, और इसमें भी मम्मी पापा से रंग मंगा लो बेटा, रंग करोगे तो और सुंदर दिखेगा और आपको बहुत मज़ा आएगा ये करने में। जोड़ का सवाल करने में ना बच्चों हमको बहुत मज़ा आता है। तो आज की पाठशाला में हमने जोड़ के सवाल किए। ये सारे सवाल आपको अपनी किताब में करना है, ये आपका होमवर्क है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज की पाठशाला को मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो ना, वैसे आपके दोस्त भी पढ़ाई कर लेंगे, है ना बच्चों? हमें तो सबको लेकर चलना है। आपका दोस्त भी पढ़ लेगा तो सब लोग बोलेंगे आपका दोस्त कितना अच्छा है, आपकी तारीफ करेंगे, इसका दोस्त तो बहुत अच्छा है, कितनी अच्छी पढ़ाई करता है। तो आप सभी बच्चों मन लगाकर अपनी पढ़ाई करो।
ठीक है बच्चों? और जो घंटी का चित्र है ना बच्चों, उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आपको मिले और अब आप अपनी पढ़ाई कर सको। तो बच्चों, मैं आज की पाठशाला यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।